Hello friends, welcome back to my channel in cooking with Rekha Pahariya. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ haldi ki chutney, जिसे हम haldi की सूखी सब्जी भी बोल सकते हैं। ये ठंड की बहुत ही हेल्दी रेसिपी है, हम सबको ये ज़रूर खाना चाहिए, इसके बहुत फ़ायदे हैं। तो आइए अब हम इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। लोग इसे कई तरीके से बनाते हैं, कुछ लोग इसे छोटा-छोटा कट करके बनाते हैं, बट मैं इसे घिस कर या किस कर कैसे बनाते हैं वो बताऊंगी। haldi ki sabji बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ली है लगभग 250 ग्राम kachchi haldi, आप देख सकते हैं। haldi हमें कुछ इस तरह की लेना है जिससे कि हमें छिलने में आसानी हो, बहुत ज़्यादा छोटी साइज़ नहीं लेना है, मीडियम साइज़ लेना है और ज़्यादा बड़ी भी ना ले, वरना वो इतनी टेस्टी नहीं लगेगी। अब मैं आपको एक haldi छिलकर बता रही हूँ, आप चाहे तो चाकू की हेल्प से भी इसका छिलका उतार सकते हैं या फिर इस तरह का कटर या रिमूवर आपके पास हो जिससे आप आलू के छिलके उतारते हैं, आप उसकी हेल्प से भी haldi के छिलके उतार सकते हैं। इससे काम फास्ट हो जाएगा और थोड़ा आसानी होगी इससे। ये देखिए बहुत ही आसानी से हमारी haldi के छिलके उतर जाएंगे। बस शर्त यह है कि आपको haldi थोड़ी सी लंबी लेना है, बहुत ज़्यादा छोटी नहीं लेना है। और इस तरह से बहुत ही आसानी से इसके छिलके उतर जाएंगे। ये देखिए मैंने सारी haldi को छील लिया है। यहाँ पर मैंने ली है लगभग 10 से 15 lahsun ki kaliya, 6 से 7 हरी मिर्च। आप हरी मिर्च कम या ज़्यादा अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कर सकते हैं। अब हम इन सारी हरी मिर्च को रफली कट कर लेंगे। हमें इसे मोटा-मोटा कट कर लेना है कुछ इस तरह से। और हम इन मिर्ची और लहसुन को इस तरह की एक मशीन है मेरे पास, इसके अंदर हमें इसे ग्राइंड करना है। आप इसे मिक्सर में ग्राइंड बिल्कुल ना करें, हमें इसे इसी मशीन में ग्राइंड करना है। इसका बिल्कुल बारीक पेस्ट नहीं बनाना है। अगर आपके पास ये नहीं हो तो आप इसे कूट सकते हैं बिल्कुल बारीक, लेकिन मिक्सर में ना पीसें। ये थोड़ा दरदरा मोटा ही अच्छा लगता है चटनी के अंदर। इस मशीन के अंदर ये पेस्ट थोड़ा दरदरा बनकर आता है कुछ इस तरह से, जो कि चटनी के अंदर अच्छा लगता है। अब हमें सबसे एंड में haldi को किसना है। haldi को हमें सबसे एंड में ही किसना होता है, वरना ये काली पड़ जाती है। मेरे पास इस तरह की मशीन है, हमें इसमें किसना है। आपके पास भी इस तरह की होगी जिसमें हम अदरक किसते हैं, आलू किसते हैं, पनीर वगैरह किसते हैं। ये ऑलमोस्ट सभी के घरों में मिलती है। अब मैं आपको एक haldi किसकर बताती हूँ। हमें बहुत ही केयरफुली इसे किसना होता है।
क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा तीखी होती है। इसके आगे पीछे के छोटे-छोटे से जो पॉइंट बच जाते हैं हमें उसे भी इसके अंदर ऐसे ही नहीं डालना है। haldi किसने के बाद हमें उन छोटे-छोटे टुकड़ों को बिल्कुल बारीक कट कर लेना है चाकू की हेल्प से। हमें रिस्क नहीं लेना है उन्हें किसने की। ये देखिए, हमें सारी haldi को इसी तरह से किस लेना है। ये देखिए, मैंने सारी haldi को किस लिया है। यहाँ पर मैंने कढ़ाई में लगभग तीन से चार बड़े चम्मच Oil गर्म होने के लिए रख दिया है। हमें haldi ki chutney या haldi ki sabzi में बाकी सब्जियों की तुलना में डेढ़ गुना Oil लेना होता है। अब हम इसे अच्छे से गर्म करेंगे। उसके बाद हम इसमें डालेंगे ये राई और जीरा। हमें राई और जीरा बहुत ही कम क्वांटिटी में डालना है, वरना haldi ki sabzi जो है वो कड़वापन ले लेगी। बिल्कुल थोड़ा-थोड़ा सा हमें राई और जीरा डालना है। उसके बाद हमने जो लहसुन हरी मिर्च पीस कर रखी थी ग्राइंड करके, वो इसमें डाल देनी है। लगभग दो से तीन मिनट तक इसे मीडियम फ्लेम पर पकाना है। इसे पकते हुए लगभग दो से तीन मिनट हो चुके हैं। अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे ये एक टेबलस्पून नमक। अब हम इसे अच्छे से हिला देंगे। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे ये किसी हुई haldi. हमें सारी haldi को एक साथ डाल देना है। उसके बाद हमें इसे भी अच्छे से हिलाना है, अच्छे से मिक्स करना है Oil के अंदर। सारे मसाले इसमें अच्छे से मिक्स हो जाने चाहिए। हमें इसमें बहुत ज़्यादा मसाले और कुछ भी चीज़ डालने की ज़रूरत नहीं है। ये अपने आप में ही बहुत टेस्टी और हेल्दी होती है। इसे बनाना बहुत ही आसान होता है, लेकिन थोड़ी मेहनत पड़ती है इस चटनी में, haldi को छिलने में और किसने में। ये देखिए, मैंने इसे अच्छे से हिला लिया है। अब हम इसका ढक्कन लगाकर लगभग दस मिनट के लिए इसे पकने देंगे। बीच-बीच में इसे चेक भी करते रहना है, क्योंकि ये बहुत जल्दी नीचे चिपकने लगती है। हमें इस चटनी को बिल्कुल लो फ्लेम पर ही पकाना होता है। इसे पकने में लगभग पंद्रह से बीस मिनट का टाइम लग जाता है। ये इतनी आसानी से नहीं पकती है, इतनी जल्दी नहीं पकती है। हमें इसे हर दो चार मिनट में चलाते रहना है। ये बहुत जल्दी नीचे चिपकने लगती है। ढक्कन लगाकर पकाते हुए हमें लगभग दस मिनट हो चुके हैं। अब हम इसे अच्छे से हिला लेंगे एक बार। उसके बाद हम इसे लगभग दस मिनट के लिए और पकाएंगे खुला। अब हम इसका ढक्कन नहीं लगाएंगे। ये देखिए, ये फिफ्टी से सिक्सटी परसेंट तक पक चुकी है। अब हमें लो टू मीडियम फ्लेम पर इसे खुला पकाना है।
आप दस मिनट बाद
देखेंगे इसका कलर जो है वो येलो से ब्राउन हो जाएगा, वही इसके पकने की पहचान है।
ये देखिए, इसका कलर जो है वो गोल्डन ब्राउन हो चुका है और इसके अंदर से Oil भी सेपरेट होने लगा है, आप देख पा रहे होंगे। मतलब ये लगभग बन चुकी है। अब ये रेडी हो गई है, हमें इससे ज़्यादा नहीं पकाना है, अदरवाइज़ ये जल जाएगी और कड़वापन ले लेगी। ये बिल्कुल परफेक्ट है। अब सबसे लास्ट में हम इसमें ऐड करेंगे ये बारीक कटा हुआ Hara dhaniya और इसे अच्छे से हिला लेंगे और एक सर्विंग बोल में निकाल लेंगे और इसे गर्मा गर्म पराठे के साथ सर्व करेंगे। अब मैं आपको पास से दिखाती हूँ। ये देखिए, हमारी haldi ki chutney जो है वो कितनी शानदार बनकर रेडी हुई है। ये चटनी जल्दी से ख़राब भी नहीं होती है, इसे लगभग तीन से चार दिन के लिए आप फ्रिज में स्टोर करके भी रख सकते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सबसे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना तो बिल्कुल भी ना भूलिएगा। आपको मेरी अदर रेसिपीज़ की लिंक मेरे वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप वहां जाकर चेक कर लीजिएगा। इसके अलावा आप मेरे चैनल की प्लेलिस्ट भी जाकर चेक कर सकते हैं। अगर आपको मेरी haldi ki chutney की रेसिपी पसंद आई हो तो please don't forget to like, comment, share and subscribe and press the bell icon. Thank you.